सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो जैसा कि तुम लोग जानते ही हो कि डीसी कॉमिक्स अपने स्टोरीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि डीसी कॉमिक्स के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो मोस्टली काफ़ी ज़्यादा ओवर पावर्ड होते हैं, काफ़ी ज़्यादा हमें एक्सट्रीमली पावरफुल देखने को मिलते हैं। और इस वजह से डीसी कॉमिक्स में काफ़ी सारे मेटाफिक्शनल बीइंग्स भी मौजूद हैं, जो बेसिकली कह सकते हो कि किसी कैरेक्टर को जो है किसी रिप्रेजेंटेशन के तौर पर पोर्ट्रे किया जाता है तब हम उसे मेटाफिक्शनल कहते हैं, या फिर वैसे कैरेक्टर्स जिनके ऊपर कॉस्मोलॉजिकल लॉज एंड रेगुलेशन जो है अप्लाई ना होते हों। और इन्हीं में से एक ऐसा कैरेक्टर निकल के आता है डीसी यूनिवर्स के अंदर, कैप्टन एडम, जिसे हम quantum superman के नाम से भी जानते हैं। और आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आखिर quantum superman कौन है और ये हमें कितना ज़्यादा पावरफुल देखने को मिला है डीसी के स्टोरीज के अंदर। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। So basically quantum Superman Earth 4 से बिलोंग करता है and he currently lies in the Limbo dimension, जो डीसी यूनिवर्स का एक मेटाफिक्शनल रियल्म है। अब quantum superman सुपरमैन का कोई वर्जन नहीं है, इसे सुपरमैन इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अर्थ 4 का इकलौता ऐसा बीइंग था जिसके पास सुपर पावर्स थी, और क्योंकि इसे इसकी पावर्स का जो कह सकते हो कि जो पूरा ओरिजिन हमें देखने को मिला है वो कैप्टन एटम से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर था, इसी वजह से इसे quantum superman का नाम दिया गया है। Now he obtain his power from an experimental uranium engine explosion, जिसकी वजह से ये कह सकते हो कि एक डिसएम्बॉडीड माइंड में कन्वर्ट हो गया था with no sense of time, जिसकी वजह से quantum superman टाइम को ईजिली ट्रांसेंड कर देता है, स्पेस टाइम के लॉज इसके ऊपर अप्लाई नहीं होते हैं और quantum superman बहुत ही ज़्यादा ओवर पावर्ड है। जहां क्वांटम सेंसेस इसकी सबसे प्राइम पावर निकल के आती है, यानी कि quantum superman जो है एक्स्ट्रा डायमेंशनल सेंसेस से इम्यून है और क्वांटम सेंसेस से जो है कह सकते हो कि फोर्थ डायमेंशनल स्पेस टाइम को मैनिपुलेट कर सकता है। And he had even linked his कह सकते हो कि space time through comic book pages. ये भी बता सकता है कि ये कॉमिक कैरेक्टर है और कह सकते हो कि कॉमिक बुक पेजेस से इंटरैक्ट भी कर सकता है, रीडर्स के साथ भी इंटरैक्ट कर सकता है। इसके पास फोर्थ वॉल अवेयरनेस भी मौजूद है। He was able to flick through pages and read it however he wants, जो कह सकते हो कि इसके पावर को काफ़ी अच्छे तरीके से शो करता है। और ये सभी चीज़ें क्वांटम सेंसेस के थ्रू ही अप्लाई होती है, क्वांटम सेंसेस के विदिन ही हम इन्हें काउंट करते हैं। इन सब के अलावा ये कह सकते हो कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग टेलीपैथ भी है, क्योंकि अपनी टेलीपैथी की मदद से कह सकते हो कि ये कैरेक्टर्स के थॉट्स को जान सकता है जो कॉमिक में मौजूद हैं, एंड कह सकते हो कि जो कॉमिक के कैरेक्टर्स हैं उसके थॉट्स इसके सामने वाइड ओपन हो जाते हैं। इसकी वजह से ये जो है पूरी की पूरी कॉमिक की स्टोरी को फ्रीली रीड कर सकता है और इसी वजह से हमें पता चलता है कि ये कैरेक्टर टोटली मेटाफिक्शनल है। देखा जाए तो quantum superman एक्सट्रीम इंटेलिजेंस भी पजेस करता है और इसी वजह से ये बड़ी ही आसानी से कह सकते हो कि डीसी मल्टीवर्स के फंडामेंटल मैकेनिज्म को रियलाइज़ कर लेता है और उसे पूरे तरीके से समझ गया था विद इन फ्यू सेकेंड्स, जो इसकी एक्सट्रीम इंटेलिजेंस को काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाता है। साथ ही साथ quantum superman एक्सट्रीमली पावरफुल है। ये रियलिटी को चेंज कर सकता है, कॉन्सेप्ट्स को मैनिपुलेट कर सकता है, स्पेस टाइम मैनिपुलेशन परफॉर्म कर सकता है, डायमेंशन मैनिपुलेट कर सकता है। जो सभी चीज़ें कह सकते हो कि कोई हमें दूसरा मेटाफिक्शनल कैरेक्टर परफॉर्म करते हुए नजर आता है, उन सभी कैरेक्टर्स के कंपेरिजन में quantum superman बिल्कुल इक्वली पावरफुल निकल के आएगा। इन सब के अलावा ये डीसी मल्टीवर्स के, डीसी के सारे डायमेंशंस के सारे सारे लॉस को ब्रेक करता है, इंक्लूडिंग the 8th dimension. और क्योंकि ये टोटली एक मेटाफिक्शनल बीइंग है और इसके पास फोर्थ वॉल अवेयरनेस भी मौजूद है, तो इसमें से ये पता है इसे कि ये एक कॉमिक कैरेक्टर है और ये फिक्शन और रियलिटी में डिफ्रेंशिएट भी कर सकता है। इन सब के अलावा he is the strongest telepath outside the DC manifestation. Outside the DC manifestation इसलिए कहा क्योंकि ये एक मेटाफिक्शनल बीइंग है और ये जो है इतना ज़्यादा कैपेबल है, इतना ज़्यादा पावरफुल टेलीपैथ है कि ये literally the monitor mind over void से कम्युनिकेट कर सकता है, जिसके एग्जिस्टेंस के बारे में तो बहुत से लोगों को पता भी नहीं है डीसी के कॉस्मोस के अंदर, और बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो कह सकते हो कि ओवरवॉइड से डायरेक्टली कनेक्टेड है। अब ओवरवॉइड के भी अंदर जो डीसी का कॉस्मोस है बस वो कह सकते हो कि पेन के एक ड्रॉप के बराबर है, पेन के इंक के एक ड्रॉप के बराबर है, और उससे कम्युनिकेट करना ये दिखाता है कि quantum superman कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट कैरेक्टर है और उसकी टेलीपैथी की जो कह सकते हो कि रेंज है वो कितनी ज़्यादा है। quantum superman का रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा है डीसी कॉस्मोस के अंदर, because he was the instrumental in creation of cosmic armour Superman. अब हम लोग को पता ही है कि ओवरवॉइड ही रिस्पॉन्सिबल था कॉस्मिक आर्मर सुपरमैन और मैंड्रेक की क्रिएशन के पीछे, बट captain adam यानी कि quantum superman नहीं, सुपरमैन और अल्ट्रामैन की एनर्जीज को कंबाइन करके उनके कॉन्शियसनेस को थॉट रोबोट तक भेजा था, जिसकी वजह से हमें ये पता चलता है कि क्योंकि पहली तो चीज़ ये निकल के आती है कि quantum superman डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकता है ओवरवॉइड से, इसी वजह से कह सकते हो कि उसके पास काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट है और उसका रोल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है डीसी के काफ़ी बड़े बड़े इवेंट्स के अंदर, ऑल्दो इसकी कॉमिक्स में बस एक दो बार ही अपीयरेंस हुई है। ये अब देखा जाए तो जो नेक्स्ट चीज़ मैं तुम्हें बताने वाला हूँ वो कुछ बहुत ही इंप्रेसिव चीज़ तो नहीं है, क्योंकि बहुत से लोगों ने ऑलरेडी जो है गेस कर लिया होगा, बट स्टिल बताना तो ज़रूरी है। तो देखा जाए तो quantum superman जो है एग्जिस्टेंस में मौजूद हर सुपर हीरो को ईजिली ट्रांसेंड करता है, उसकी पावर्स उन सभी के पावर्स एंड एबिलिटीज़ को ईजिली ट्रांसेंड करता है, क्योंकि ये एक मेटाफिक्शनल बीइंग है। इसके अलावा भी जितने मेटाफिक्शनल बीइंग्स हैं डीसी के अंदर वो भी ये चीज़ कर सकते हैं। Now characters like Ultraman, Superman and even man, they are literally nothing in front of him. और अगर एक और बात की जाए तो ये भी तुम लोग जानते ही होगे जिन लोगों ने कॉमिक पढ़ी है कि अल्ट्रामैन की जो हीट विजन थी वो बेसिकली quantum superman के ऊपर बिल्कुल अनअफेक्टेड रही थी, जबकि वो सेम हीट विजन से अल्ट्रामैन कॉमिक पैनल्स को भी जला चुका है, मेल्ट कर चुका है। तो ये काफ़ी इंप्रेसिव फीट निकल के आती है एक हद तक। और इन सभी चीज़ों को अगर कंबाइन किया जाए, इन सभी चीज़ों को साथ में लेकर चला जाए, तो हमें इतना पता चल जाता है कि quantum superman एक बहुत ही अंडररेटेड बट एक बहुत ही पावरफुल वर्जन ऑफ सुपरमैन निकल के आता है। Although he is not completely a version of Superman, but still काफ़ी सारे लोग कंसिडर करते हैं तो अपन भी कंसिडर करेंगे ही। ये एक बहुत ही पावरफुल कैरेक्टर है क्योंकि ये मेटाफिक्शनल है, तो इसकी वजह से जो है इसके एट्रीब्यूट्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया किस्म के निकल के आते हैं। एक बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली इंटेलिजेंट कैरेक्टर है और इसकी टेलीपैथिक एबिलिटीज़ भी नेक्स्ट लेवल की है। साथ ही साथ इन सभी चीज़ों को कंबाइन करके इस बात में कोई भी शक नहीं है कि ये आसानी से एक हाई आउटर वर्सल बीइंग निकल के आता है, क्योंकि ऑब्वियसली जितने मेटाफिक्शनल बीइंग्स हमें डीसी में देखने को मिले हैं उनकी लोएस्ट से लोएस्ट स्केलिंग भी आउटर वर्सल ही जाएगी with irrelevant speed, strength and durability. साथ ही साथ ये ना ही ऑमनिसेंट है क्योंकि इसका इंटेलेक्ट सच में लाजवाब है।
सो गाइज ये थी वीडियो quantum superman को लेके कि वो कौन है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल है। I hope so कि तुम लोग का अंदाज़ा लग गया होगा। तो अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करना, नीचे कमेंट्स में बताओ कि तुम्हें ऐसे ही डिफरेंट कैरेक्टर से रिलेटेड और वीडियोस चाहिए या नहीं चाहिए, तो किन किन कैरेक्टर्स पे चाहिए, मेटाफिक्शनल आर्ग्यूमेंट्स तुम्हें और देखने हैं या नहीं, सुनने हैं या नहीं, तो उन सभी को मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना। मैं भी किसी जंगल में बैठ के जाके आराम से तुम लोग के कमेंट्स पढ़ूंगा। तो that's it for the video guys, मैं मिलता हूँ तुमसे एक ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, stay awesome.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dream。